Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों I hope आप सभी अच्छे होंगे और हमारा वीडियो को एंजॉय कर रहे होंगे। दोस्तों हमारा इसी चैनल पर आप लोगों को टेक्निकल इन्फॉर्मेशन वीडियो मिलता रहता है। अगर आप लोग Tech Movor फैमिली में जुड़ना चाहते हैं तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर सकते हैं, ताकि आगे से आपको हमारा चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड होगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाएगा। तो वीडियो का थंबनेल देखकर तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि आज का इस वीडियो में हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। दोस्तों 5G service शुरू करने के लिए सरकार ने पूरी तैयारी कर ली है। पिछले हफ्ते केंद्रीय कैबिनेट ने 5G spectrum auction को मंजूरी दे दी है। स्पेक्ट्रम नीलामी की प्रक्रिया 26 जुलाई तक पूरी हो जाएगी। केंद्रीय टेलीकॉम मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने PTI को बताया कि भारत में 5G service को सितंबर में रोल आउट किया जा सकता है। टेलीकॉम कंपनियां एयरटेल, रिलायंस जियो और VI ने कुछ शहरों में अपनी 5G service को टेस्ट किया है। आइए जानते हैं 5G service से जुड़ी हर डिटेल। तो 5G service की शुरुआत सबसे पहले दिसंबर 2018 में हुई थी। इस सर्विस को साउथ कोरिया ने सबसे पहले रोल आउट किया था। बाद में अमेरिका, यूके समेत 60 से ज़्यादा देशों ने भी फिलहाल में 5G service को यूज कर रहे हैं। जल्द ही इस लिस्ट में भारत का नाम भी शामिल हो जाएगा। 2020 से ही भारतीय टेलीकॉम कंपनियां 5G service को लेकर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में लगी है। और दोस्तों आपको बता दें कि स्पेक्ट्रम ऑक्शन नहीं होने की वजह से इस नेक्स्ट जनरेशन सर्विस को अब तक रोल आउट नहीं किया गया है। दोस्तों 5G spectrum के ऑक्शन कंप्लीट होने के बाद ये सर्विस को india में उपलब्ध किया जाएगा। दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार 5G service को सबसे पहले देश के 13 शहरों में उपलब्ध किया जाएगा। इसमें से चंडीगढ़, दिल्ली, लखनऊ, गुरुग्राम, अहमदाबाद, जामनगर, कोलकाता, हैदराबाद, गांधीनगर, मुंबई, पुणे, बेंगलुरु और चेन्नई शामिल हैं। दोस्तों स्पेक्ट्रम नीलामी के बाद ही 5G service launch की डेट सामने आने की संभावना रहती है। दोस्तों 5G को रोल आउट करने में 4G से ज़्यादा पैसा लग रहा है, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि 5G का स्पीड कितना ज़्यादा हो सकता है। 5G plans महंगा होने की संभावना रहती है। दोस्तों अब तक दुनिया के जिन देशों में भी 5G service launch हुई है वहाँ इसका प्लान 4G के मुकाबले 40% तक महंगा रहा है। दोस्तों मोबाइल वर्ल्ड लाइफ की रिपोर्ट के मुताबिक साउथ कोरिया में सर्विस प्रोवाइडर LG U+ के एक महीने की 4G plan की टैरिफ लगभग 5278 रुपये है। वहीं 5G के लिए 5650 रुपये चार्ज किया जा रहा है। वहीं KT के 4G plan की कीमत 2676 रुपये है, जबकि 5G plan की कीमत 6469 रुपये है। इसके अलावा साउथ कोरिया के एक और सर्विस प्रोवाइडर SK के 4G plan की कीमत 6245 रुपये है, जबकि 5G plan की कीमत 6914 रुपये है। वहीं America telecom service providers Sunrise America और वेरिजन के 4G plan की कीमत 6245 रुपये और 2974 रुपये है। वहीं इनके 5G monthly plan 6988 रुपये और 4312 रुपये है। इसके अलावा स्विट्जरलैंड के स्विसकॉम के 4G plan की कीमत 5353 रुपये है। वहीं 5G plan की कीमत 10,705 रुपये है। दोस्तों भारतीय यूजर्स को भी 5G plans के लिए 40% तक एक्स्ट्रा चार्ज करना पड़ेगा। दोस्तों 5G service launch होने के बाद यूजर्स को 4G के मुकाबले 10 गुना तेज़ इंटरनेट स्पीड मिलेगी। टेलीकॉम कंपनियों के दावा है कि 5G service में 1 Gbps तक की स्पीड मोबाइल इंटरनेट मिल सकता है। इजराइल में 1 GB data के लिए 3.72 रुपये खर्च करने पड़ते हैं एंड भारत में 1 GB data की एवरेज कीमत 50.57 रुपये है। दोस्तों भारत में 3G service से 4G service में स्विच करने के बाद से डाटा खपत में 36% तक का इजाफा आया था। दोस्तों हालांकि टेलीकॉम कंपनियों ने डाटा के दर को 3G के मुकाबले कम कर दिया था। पहले यूजर्स को 1 GB data के लिए 250 रुपये से 300 रुपये तक का खर्च करना पड़ते थे। 4G के आने के बाद यूजर्स को डाटा के लिए 2G और 3G के मुकाबले बहुत कम खर्च करना पड़ता है। दोस्तों ऐसे में लग रहा है कि 5G आने के बाद से डाटा की खपत और ज़्यादा बढ़ जाएगी, लेकिन यूजर्स को इसके लिए कम पैसे खर्च करने पड़ेंगे। दोस्तों आप लोग क्या सोच रहे हो, 5G आने के बाद 5G use करोगे या फिर 4G में रहोगे? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।